नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pradhan Mantri Awas Yojana के अंदर किसको कितना लाभ मिलेगा, कितना ज़्यादा लाभ मिल सकता है, किन किन लोगों को, उस टॉपिक के ऊपर हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे और आपको कुछ दिखाएंगे भी। दोस्तों, Pradhan Mantri Awas Yojana के अंदर जैसे कि आप जानते हैं कि बहुत सारी कैटेगरीज के अंदर लोगों को बांटा गया है, जैसे कि E W S, L I G, M I G, M I G one, M I G two, इस तरह की कैटेगरीज में बांटा गया है। तो किन लोगों को कितनी Subsidy मिलेगी, किसे ज़्यादा Subsidy मिलेगी, किसे कम Subsidy मिलेगी, यहाँ पर इसी टॉपिक पर हम आप बात करने वाले हैं और आपको आपकी Subsidy के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, आप घर बैठे ही इस सब चीज़ों को देख सकते हैं। आपको सिर्फ अपने फ़ोन पर या अपने कंप्यूटर पर गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। गूगल ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको यहाँ लिखना है P M A Y. P M A Y लिखने के बाद यहाँ पर आपको जो पहला ऑप्शन दिखेगा उस पर आपको क्लिक करना है। ये पी एम ए वाई लिखने के बाद ये इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जो पहले नंबर का आपको ऑप्शन दिखेगा ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह का एक पेज आ जाएगा और पेज पर आपको करना क्या है, आपको इन तीन लाइनों के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप ये देख पाएंगे कि आप किस कैटेगरी के अंदर आते हैं और आपको इस योजना के अंदर कितनी Subsidy तक का लाभ यहाँ पर गवर्नमेंट मिलेगा। जैसे कि गवर्नमेंट दो लाख सड़सठ हज़ार रुपये तक की Subsidy दे रही है, तो किन लोगों को ये पूरी Subsidy मिलेगी और किस किन को कम। तो दोस्तों, यहाँ पर करना क्या है, Subsidy कैलकुलेटर का एक ऑप्शन है, यहाँ पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है ये Subsidy कैलकुलेटर पर, ठीक है। यहाँ पर जब आप क्लिक कर देंगे तो क्लिक करने के बाद देखिए ऊपर भी कुछ आपको ऑप्शन दिखेंगे, ठीक है। या नीचे आप Subsidy कैलकुलेटर का यूज़ भी कर सकते हैं, जिसके बारे में मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। लेकिन हमें यहाँ पर करना क्या है, पी एम ए वाई जो सेकंड नंबर का ऑप्शन है, हमें यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए थोड़ा नीचे आप जाइए, आप ये पूरी डिटेल पढ़ भी सकते हैं, ये भी आपके फ़ायदेमंद की चीज़ है। तो इसको आप जब थोड़ा नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद आपको एक चार्ट दिखेगा। अब ये चार्ट देखिए फ़ोन पर पूरा नहीं खुल रहा, ठीक है। अब इसे पूरा देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ऊपर तीन लाइनों के ऊपर क्लिक करना है। जो लोग कंप्यूटर पे अपने देख रहे होंगे, लैपटॉप पे देख रहे होंगे, उन्हें पूरा चार्ट दिखेगा, लेकिन फ़ोन पर ये पूरा चार्ट नहीं दिख रहा। तो हमें यहाँ तीन लाइनों पे क्लिक करना है और उसके बाद ये डेस्कटॉप साइट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब देखिए ये पूरा चार्ट यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर आप इसको जूम में आपको थोड़ा करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आपको सारी चीज़ बताई जाएगी कि आपकी total household income, carpet area यानी कि घर का जो एरिया, पूरे पूरे एक चीज़ को यहाँ पर बारीकी से आपको समझाया गया है इस चार्ट के द्वारा। और आप इसके अंदर अपनी कैटेगरी कि आपको कितनी इनकम आपकी है, आपकी मतलब इनकम के आधार पर ही कैटेगरी है, तो इनकम कितनी है आपकी, ठीक है, आप कितने एरिए में आपको अगर मकान मिलेगा या कितने एरिया का आप मकान मिलेंगे तो कितनी Subsidy या कितनी जो इंटरेस्ट रेट है या सब कुछ, और कितने आ, साल के लिए आपका लोन चलना है, और मतलब ये मैक्सिमम है, मैक्सिमम आप 20 साल तक लोन अपना चालू करवा सकते हैं। यहाँ पर 6 लाख तक का लोन आपको EWS category में और MIG category में 9 लाख तक का लोन के ऊपर आपको सुविधा है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दो लाख सड़सठ हज़ार रुपये, दो लाख सड़सठ हज़ार दो सौ अस्सी रुपये की Subsidy आपको गवर्नमेंट देगी अगर आप 20 साल के लिए लोन अपना चालू रखते हैं। यहाँ पर मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था कि अगर आप दो लाख सड़सठ हज़ार रुपये की Subsidy चाहते हैं तो आपको 20 साल तक लोन को कंटिन्यू करना है। अगर आप कम समय के लिए लोन कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर Subsidy भी आपकी कम हो जाएगी। आप Subsidy कैलकुलेटर को देखकर भी उसमें आप पता कर सकते हैं। यहाँ पर आपको देखिए अगला ऑप्शन मिल जाएगा कि आप मंथली कितनी सेविंग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप मंथली देखिए ढाई हज़ार रुपये के लगभग मंथली आपकी बचत होगी इंटरेस्ट के ऊपर या आपकी इंस्टॉलमेंट के ऊपर। वहीं दूसरी कैटेगरीज में बाईस सौ पचास रुपये के या लगभग यहाँ पर आपकी सेविंग्स होगी। तो यहाँ इस चार्ट को देखकर आप पूरा अपना हिसाब लगा सकते हैं, अपना प्लान बना सकते हैं और इसी आधार पर देख सकते हैं कि आपको कितना लाभ होगा या कितनी हानि होगी या कितना अधिक से अधिक Subsidy किस कैटेगरी को यहाँ पर मिलेगी, वो हर जानकारी आप यहाँ पर खुद ही देख पाएंगे। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।